La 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 la.
तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने अभी इस वक्त कोई भी मेकअप अप्लाई नहीं कर रखा है, सिर्फ और सिर्फ लिपस्टिक है और बिंदी है। और मैंने सूट पहन रखा था तो वो मैं जब अभी सोई थी तो मैंने चेंज कर लिया है। सो आप सो आप देख सकते हैं कि अगर हम अपनी स्किन का ख्याल रखें अच्छी तरीके से सुबह शाम, और कोई ना कोई फेस पैक, कोई ना कोई हम diy या कुछ भी घरेलू उपचार अगर हम करते रहेंगे तो हमारी स्किन ज़रा भी ख़राब नहीं होती है और हमें मेकअप भी कम यूज़ करना पड़ता है। तो आप जैसे कि देख रहे हैं कि मैं घर पे हूँ और मेरे को कोई मेकअप का कोई ज़रूरत नहीं है मेकअप करने की। अगर मैं बाहर जाती हूँ तो मैं अप्लाई करती हूँ, अगर मेरे को कहीं बाहर शादी पार्टी या कुछ मतलब अलग कोई काम करने जाना होता है तो। अगर आप अच्छे से अपनी skincare करेंगे तो आपको मेकअप बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना पड़ेगा और मेकअप अप्लाई हमें ज़्यादा करना भी नहीं चाहिए क्योंकि वो हमारी स्किन को डैमेज करता है।
तो मैं आपको ये
ये नहीं कहूँगी कि आप मेकअप ना लगाएं, मेकअप लगाएं बट अपने स्किन का भी ज़रूर ख्याल रखें। तो स्किन का ख्याल रखने के लिए मैं आपको दिखाती हूँ मैं अपना मॉर्निंग रूटीन कि मैं अपने मॉर्निंग में किस तरह से अपनी स्किन का मतलब केयर करती हूँ। और नाइट रूटीन में आपको एक और वीडियो मैं जब बनाऊँगी तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं नाइट में कैसे आ, मतलब अपनी स्किन का केयर करती हूँ। और आप जो भी मैंने प्रोडक्ट्स दिखाए हैं आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप होममेड भी यूज़ कर सकते हैं और आप किसी और कंपनी का भी यूज़ कर सकते हैं। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैं जो यूज़ करती हूँ वो मैंने शेयर किया। और मैं इसके अलावा कई बार अपना होममेड भी अप्लाई करती हूँ। ज़रूरी नहीं है कि मैं सारे यही डेली यही अप्लाई करती हूँ। मैंने अपना Home made Toner भी बना रखा है, मैं वो भी अप्लाई करती हूँ, कभी ये वाला अप्लाई करती हूँ और ऐसे ही मैं पैक वगैरह लगाती रहती हूँ अपनी स्किन पे। तो आप भी इसी तरह से अपनी स्किन का ख्याल रखें। तो गाइज़ अगर आपको Home made Toner बनाना है तो उसकी वीडियो भी मेरे चैनल पे अपलोडेड है और उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। सबसे फर्स्ट स्टेप जो होता है वो होता है क्लींजिंग का। तो हम मैंने यहाँ पे यूज़ किया है goodvibes का papaya foaming cleansing face wash और हम एक मिनट तक फेस वॉश करेंगे। आप कोई और फेस वॉश भी यूज़ कर सकते हैं। ये वाला फेस वॉश बहुत ही अच्छा है, ट्रैवल फ्रेंडली है, हम इसे कहीं पे भी कभी भी कर सकते हैं। और एक मिनट करने के बाद हम इसे वॉश कर लेंगे। मैंने यहाँ पे वाइप्स का इस्तेमाल किया है, वॉश नहीं किया है मैंने क्योंकि मैं आपके सामने वीडियो बना रही थी। और वॉश करने के बाद मैंने यूज़ किया है टोनर। तो यहाँ पर मैंने यूज़ किया है goodvibes का हनी ग्लो टोनर। ये बहुत ही अच्छा टोनर है और इसके और इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी।
और टोनर लगाने के बाद हम इसे डैब डैब करके थोड़ा सा रहने देंगे टोनर को। और उसके बाद मैंने यूज़ किया है गुड goodvibes का क्रीम, जो कि कोकोनट क्रीम है, और इसके साथ मैंने मिक्स किया है goodvibes का ही फेस सीरम। और हम two to three drops face serum की क्रीम में मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई कर लेंगे। इससे हमारा दोनों चीज़ एक साथ लग जाएगा, हमारा टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा अगर हम अलग-अलग लगाएंगे तो। और मैं दोनों को मिक्स करके एक साथ लगा लेती हूँ, इससे टाइम भी बचता है और जल्दी-जल्दी हमारा skincare भी हो जाता है। सो skincare कर रहे हैं तो हम अपनी नेक को नहीं भूलेंगे, तो नेक पे भी लगा लेंगे। जो क्रीम अगर हमारी बच रही है तो हम अपने हैंड्स पे भी लगा लेंगे और हम अच्छे से अपना skincare करेंगे तो हमारी skin हाइड्रेटेड रहेगी। और पानी पीना बिल्कुल भी ना भूलें skincare में। सो प्रॉपर skincare करने के बाद हम मेकअप भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिप्स के लिए यूज़ किया है हिमालय का लिप बाम। और हम अपनी skincare में लिप्स को बिल्कुल भी नहीं नज़रअंदाज करेंगे।
गाइस अगर आप।
आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।